खबर अजमेर से है, जहां खेत में बनी छोटे तालाब में डूबने से 4 बच्चे की मौत हो गई। ये बच्चे नहाने के लिए गए थे। इनकी उम्र 12 से 15 साल के बीच बताई जा रही है। सूचना मिलने पर ग्रामीण मौके पर जुटे और बच्चों की तलाश शुरू की। इसी बीच पुलिस और प्रशासन भी मौके पर पहुंचा। जेसीबी की मदद से नाड़ी का पानी तोड़ने के लिए मोरी बनाई गई और उसका पानी कम किया गया। राहत और बचाव के लिए अजमेर से एसडीआरएफ की टीम को भी बुलाया गया। करीब 5 घंटे की मशक्कत के बाद रात करीब 11:30 बजे चारों बच्चों की बॉडी निकाली गई। इसके बाद चारों के शव पीसांगन पीएचसी की मर्चुरी में रखवा दिए गए। हादसा मंगलवार देर रात जिले के पीसांगन थाना क्षेत्र के भरसूरी सरहद स्थित जोड़ वाली नाड़ी पर हुआ है। ग्रामीण के अनुसार गाय भैंस चराने के लिए नया गांव प्रतापपुरा के 4 बच्चे खेत की तरफ गए। वहां नाड़ी में नहाने के लिए जोड़ की नाड़ी निवासी गोपाल पुत्र तेजा, प्रतापपुरा निवासी भोजराज पुत्र लक्ष्मण, सोनू पुत्र पांचू, गोदा पुत्र रामकरण उतरे। इसी दौरान शाम को मवेशियों के साथ बच्चों के घर नहीं लौटने पर परिजनों को अनहोनी की आशंका हुई। बच्चों की चिंता में परिजन और ग्रामीणों ने जंगल की ओर गए। वहां भरसुरी सरहद में स्थित जोड़ वाली नाड़ी किनारे बच्चों के कपड़े पड़े थे। इसके बाद प्रशासन और पुलिस को सूचना दी गई। रेस्क्यू शुरू किया गया। इस बीच रात 11:15 बजे से लेकर रात 11:30 बजे तक नाड़ी से एक के बाद एक 4 मासूमों के शव निकाले गए। हादसे की सूचना पर जिला पुलिस अधीक्षक चूनाराम जाट, उपखंड अधिकारी प्रियंका बड़गुजर, नायब तहसीलदार मंजूर अली, जिला पुलिस उप अधीक्षक अजमेर ग्रामीण मोहम्मद इस्लाम खान, प्रधान दिनेश कुमार नायक, थानाधिकारी नरपत राम बाना, पटवारी प्रवीण कुमार गोदा मौके पर पहुंचे। पीसांगन एसडीएम प्रियंका बडगुर्जर ने बताया कि 4 के शव मर्चुरी में रखवा दिए हैं। इन चारों के परिजन को नियमानुसार आर्थिक सहायता दी जाएगी।